Abhay Dubey बोले, एक तरफ पीएम मोदी मतदान कर रहे हैं, दूसरी तरफ BJP के झंडे लहराए जा रहे हैं, ये आचार संहिता का उल्लंघन है। Rubika लियाकत बोली, झंडा लेकर आए हैं तो झंडा लहरा रहे हैं, आप उन पर सवाल क्यों उठा रहे हैं? झंडा लहराने की आजादी है। Abhay Dubey को लगा Rubika सिर्फ ABP की एंकर ही हैं, एहसास हो गया कि वो ABVP की वर्कर भी हैं, भाजपा का कर सके हर संभव बचाव, ऐसी अनाधिकारिक मेंबर भी हैं। वैसे Abhay Dubey देश के अंदर भारत का झंडा लहराने पर आपत्ति नहीं दर्ज कर रहे थे, चुनावी क्षेत्र से बाहर कहीं भी भाजपा का झंडा लहराने पर भी आपत्ति नहीं कर रहे थे, बस प्रधानमंत्री के मतदान स्थल पर उनके दल का झंडा लहराने पर आपत्ति कर रहे थे। आचार संहिता के कायदे कानून के हिसाब से ही सवाल कर रहे थे। सवाल करने वाले सब दलाल हो गए हैं, इसलिए वो सवाल कर रहे थे। उनका सवाल करना मानो गजब हो गया। Rubika लियाकत को गुस्सा आ गया, चीख चीख कर कहने लगी, जिसकी मर्जी जहां झंडा लहराए। हालांकि उन्होंने आगे ये नहीं कहा कि कोई मेरे लिए स्टूडियो में झंडा लेकर आए। मोदी जी नहीं थकते तो कार्यकर्ता तो थक ही जाते होंगे, लाओ हम उनका जोश यहां से बढ़ाएं। ये हाल हो गया है इस देश के पत्रकारों का, कथित पत्रकारों का, घोषित चाटुकारों का। पैनल में आए एक्सपर्ट सवाल कर रहे हैं और चैनल में बैठे एंकर बचाव कर रहे हैं। प्रधानमंत्री चुनाव प्रचार कर रहे हैं, मतदान के दिन भी मानो जनसभा कर रहे हैं। हालांकि कुछ हजार लोगों की भीड़ जुट जाने की बात का बतंगड़ नहीं बनाना चाहिए। आजादी के अमृत महोत्सव में हर तरह की आजादी का जश्न मनाना चाहिए। बिल्किस के बलात्कारियों को आजाद करके चुनाव लड़ रही है जो पार्टी, उसके कार्यकर्ताओं को मतदान स्थल पर भी प्रचार करने की आजादी चाहिए। भुखमरी, गरीबी, पूंजीवाद और तानाशाही से आजादी मांगने वाले छात्रों को नक्सली आतंकी बता देने वाले एंकरों को आचार संहिता की धज्जियां उड़ाने वाले देशभक्तों की आजादी चाहिए। नमस्कार, मैं समर राज, Bolta Hindustan में आपका स्वागत है। एबीपी न्यूज की एंकर है Rubika लियाकत, जिनकी असली ट्रेनिंग जी न्यूज में हुई है। एबीपी न्यूज के ABP बनने से पहले उस पर आते रहे हैं जो विश्लेषक, उन पर इन्हें गुस्सा आ गया है। डांट रही हैं, फटकार रही हैं, पत्रकारों के खेमे की तरफ से ललकार रही हैं। मतदान स्थल पर कार्यकर्ताओं ने झंडा दिखाया तो उसका बचाव भाजपा वाले नहीं कर पा रहे हैं, मगर ये बखूबी ये काम कर रही हैं। Abhay Dubey बार बार सवाल पूछ रहे हैं कि मैं तो भाजपा वालों के बारे में बोल रहा हूं, आप क्यों भड़क जा रही हैं? वैसे तो आचार संहिता के पालन की बात मैं कर रहा हूं, आप क्यों बिफर जा रही हैं? पूछ रहा हूं भाजपा वालों ने सही किया या गलत किया तो आप जवाब देने से मुकर जा रही हैं। सवाल आपको करना चाहिए, आलोचना आपको करना चाहिए, मगर बैठकर भजन कर रही हैं। खैर, Rubika लियाकत की आज़ादी है कि वो जवाब दें या ना दें, अपना स्टैंड क्लियर करें या ना करें, जो मर्जी वो करें। बल्कि एंकर का मतलब ही थोड़ा एलेबरेट कर देना चाहिए कि जो भी करें ऐंठ कर करें, कोई कितना भी कहे कुछ ना सुने, बस अपनी कहें, बस अपनी सुने। हाँ, रेडियो पर आ जाए उनकी आवाज़ तो सबसे कहें सिर्फ उनकी सुने, सालों साल बस उनकी सुने।
सुनने सुनाने का एक क्रम भी बना रहेगा, बस एक ही व्यक्ति कहेगा, पूरा देश सुनेगा। वैसे झंडे लहराना छोटी बात है, एक चरण का चुनाव होता रहता है और दूसरे चरण का चुनाव प्रचार। पीएम मोदी का भाषण चलता है दूसरे किसी जगह पर, मगर टीवी चैनलों के जरिए घर घर पहुंचाया जाता है। भले ही मतदान वाले क्षेत्रों में नहीं देते हैं भाषण, मगर 24 घंटे उन्हीं के वादों को टीवी पर चलाया जाता है। हैरानी है कि चुनाव आयोग ये सब देख रहा होता है और टीवी चैनलों पर कोई एक्शन नहीं लेता है। चुनाव आयोग का निकम्मापन हो या फिर चुनाव आयुक्त की नियुक्ति, सुप्रीम कोर्ट जब संज्ञान लेता है तो जज जमकर फटकार लगाता है। जब खुद सुप्रीम कोर्ट में पहुंच जाता है ऐसा कोई मामला तो जज सरकार के पक्ष में फैसला सुनाता है। मतलब मामला मीडिया में ही नहीं गड़बड़ है, सारी संवैधानिक संस्थाओं में है और असली गड़बड़ी तो उसी शख्स की तरफ से है जो सारा का सारा सिस्टम चलाता है।